पुलिस एंकाउंटर के दौरान माल गराती है या फिर उन्हें घायल अवस्था में ग्रफतार कर लीती है आलम यह कि यूपी पुलिस की इस तगड़ी कारवाई को देखकर गव तसकर थर थर काप रहे हैं वो अपनी जान बचानी के लिए नएने तरीके ढूड रहे हैं लेकिन यूपी पुलिस इन्हें का छोड़ने वाली है वो इन्हें पाताल से भी खोजगर सजा दिला रही है एक बड़ फिर से सूबे की पुलिस ने गववंशिय पश्यों की अत्या करने के आरोब में दो ग्रेव के चोधे लोगों पर तगड़ा अक्षन लेते हुए गैंगिस्टर की रिपूर्ट दर्च की है दरसले एक्षन डिड़ुली पुलिस ने लिया है और अब पुलिस तसकरों की गरफतारी के लिए दविश्ट दे रही है पुलिस की इस बड़ी कारवाई से चेतर के तसकरों में खलबली मची है जिले में गोवेश्य पशो के कटान का धंदा बड़े पेमारे पर चल रहा है एसपी सुनीति के आदेश पर जिले की पुलिस तसकर और माफिया के खिलाब अव्यान चला कर कारवाई कर रही है ऐसे में डिड़ॉली कोतवाली चेतरमा गोवेश्य पशो का कटान कर मास की तसकरी करने वाले चोधै तसकरों के खलाब गैंगिस्टर की रिपोर्ट दर्च की है जनकर के मताबिक महला एकबाल लगर जोया के रहने वाले रजबा और फिर्याजुद्दी दानिश फर्मान और परवेश को गैंगिस्टर लगाए गया है इसके लाबा डिनोली के डगिया चमन के रहने वाले मुस्तकीम जाहिद, साजिद और फशाहिद, मुषाहिद और मुजाहिद और शोयव पर गैंगिस्टर की रिपोर्ट दर्च की गई है सबी लोग अलग अलग दो ग्रो बनाकर अपने आर्थिक और भौतिक देशों की पूर्ती के लिए गोबंशिय पश्यों का वदकर उनका मास बेचने जैसा जगन अपरात करते हैं पुलिस मामला दर्च करके आरूपियों के ग्रफतारी के लिए दविश दे रही है उम्मीद है कि जल्द ही इन गो तसकरों को ग्रफतार करके इने सजाद दिलाई जाएगी वैसे भी सीम योगी ने पिछले दिनों ही कहा था कि हमारी संस्कृती में गाय को गोमाता कहा जाता है गाय के बिना कोई कर्मकांड पूरा नहीं किया जा सकता और इसी बात को ध्यान में रखते हुए उन्होंने गो सरनचन और संबर्धन के लिए कई फैसले लिये हैं चाहे वो अवैद पूचन खानों और गोवंश तसकरी पर पैन लगाने की बात हो या फिर गोकशी करने वालों के खलाब कड़ा कारून बनाने की कुल मिलाकर गोहत्या करने वालों को सियम योगी किसी भी कीमत पर छोड़ने के मूर में नहीं हैं क्योंकि वो कोदे एक मैंत हैं जो गव सेवा करते हुए नजर आते रहते हैं देश और दुनिया की तमाम ख़वरों को पाने के लिए देख तरही है वीकी न्यूस नमस्कार